श्री गनेशा या नमहा, नमस्कार दोस्तो दोस्तो, चंद्रमा हमारे दैनिक राशी फल में काफी महत्व रखते है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उस हिसाब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है तो चलिए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आप पर किस तिरे का प्रभाव डालने वाले है इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में चोथे भाव में रहेंगे जी हाँ, चोथे भाव में चेंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता, तो इस दिन आपको थोड़ा साउधान रहना जरूरी होगा, साउधानी अबरतनी जरूरी होगी, ये समय आपके लिए मिला जुला भी साबित हो सकता है, इस दिन अगर आप पैसों का निवेश करना चाहते है तो सोच समझ कर करें, और अगर टाल दे तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, इस समय में कुछ मामलों में साउधानी बरतना जरूरी रहेगा, किसी तरह के लापरवाही आपको इस समय में महेंगी पड़ सकती है, इस दिन आपको सिरदर्द की शिकायत रह सकती है, साउधानी बरतनी जरूरे रहेगी, नहीं तो आप किसी गलत नतिये पर पहुच सकते हैं, इस समय में आपके बिजनेस के क्षेतर में दिन ठेक ठाक सा रहेगा, कुछ अडचनों का सामना आपको करना पड़ सकता है, लेकिन फिर भी धन के क्षेतर में दिन अच्छा रहेग बस कही निवेश करना है, तो साउधानी जरूर बरते, किसी अच्छे व्यक्ती से सलाज जरूर ले, बिजनेस से जुड़ी किसी तरह की समस्या आज आपको थोड़ा परिशान कर सकती है, लेकिन कोई बड़ी कठेनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा, इस समय में आपके न नोकरी ढून रहे है, तो प्रयास जारी रखे, नोकरी मिल सकती है, नोकरी मिलने के लिए समय अनुकुल है, इस समय में जमीन जायदात के कामों में आपको मुनाफ़ा हो सकता है, इस समय में अगर आप कोई नया वाहन खरिदना चाहते है, या फिर कोई बड़ी वस्तू ले हो सकती है, अगर स्टूडन्स की बात करें, तो स्टूडन्स के लिए ये समय मिला जुला सरहेगा, ना ज्यादा अच्छा, ना ही ज्यादा बुरा, आप पढ़ाई में पूरी तरीके से कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाओगे, आपके मन में इस दिन कई प्रकार के विचार आ स खास बात रहेगी, आपकी मैरिड लाइफ इस समय में बहुत अच्छे रहेगी, एक दुसरे को समझने में आसानी होगी, पार्टनस एक दुसरे को बहुत अच्छे तरे से समझ लेंगे, मैरिड लाइफ एंजॉय करने के लिए समय अनुकुल है, अगर लव लाइफ की बात खाक रहेगी, फिजिकली आप काफी फिट रहोगे, लेकिन mentally थोड़ा डिस्टर्ब रह सकते हो, मानसी परिशानी, थोड़ा तनाव और सिर्दत की खायत आपको रह सकती है, किसी चीज के बारे में टेंशन हो सकता है, कोई चीज आपको काफी परिशान कर सकती है, बाकी स्वा की बाते दिखाई देती है तो आपको शांती बनाए रखनी है ताकि मामला वही खतम हो जाए और इस दिन किसी औरों के जगडों से भी आपको दूर ही रहना चाहिए इस दिन आपके लिए माते पर चंदन का टिका या केसर का टिका लगाना बहुत अच्छा रहेगा अगर आपके लिए लकी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को ए व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के ज प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखतीए, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते। इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है अगर आप कही बाहर से आते है और अपने जूते च चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखें दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती ह कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूतरे रखे और उनको उनकी जगय पर रखे उनके लिए एक ष्थान बनाए उस थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरह से साप सुतरा रखें clean रखे साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही ज क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हां सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी हम हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीड़िया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता ह इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़शेडा हट होती है और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करत है उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडिका जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेश का साब सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानियां दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते इसाफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा, साथी दोस्तों कुछ तस्वीरे हैं, जैसे डूपते नाव की तस्वीर, या फिर जगडे की तस्वीर, या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है, जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है, कि ये तस्वीर निगेट आव डाल रही है, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद